हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. तो आज का मेरा व्लॉग होने वाला है खाटू श्याम जी की यात्रा का। ट्रस्ट मी, हमारा कोई प्लान नहीं था खाटू श्याम जी जाने का, लेकिन अचानक से सुबह हस्बैंड बोले कि चलो आज खाटू श्याम चलते हैं, वरना वो कहीं जाने के लिए रेडी नहीं होते। पर अचानक उन्होंने खुद ही बोला और हम बस दो दो जोड़ी हमने कपड़े पैक किए और निकल पड़े गुरुग्राम से एन एच फोर्टी एट के थ्रू राजस्थान की तरफ। और देखिए रास्ते में कितने सुंदर सुंदर पहाड़ आपको दिखाई देते। कार ड्राइव करते करते थक गए थे तो हम रुके रास्ते में ये राधे कृष्णा होटल। और ये देखिए पीछे से बालकनी का व्यू कितना सुंदर सुंदर है। और अगले दिन फिर से नाश्ता करके रेडी होके हम चल पड़े खाटू श्याम जी की यात्रा की तरफ। रिंगस रोड पे पहुंचते ही आपको श्रद्धालु दिखाई देंगे पैदल यात्रा करते हुए, जिसे बोलते हैं श्याम यात्रा। ये लोग रिंगस रोड से पैदल यात्रा करते हैं झंडा लेकर श्याम जी के मंदिर तक। जैसे जैसे हम पास जाते जा रहे थे मंदिर के, वैसे वैसे ही मन में खुशी सी आती जा रही थी, पता नहीं क्यों। और ये देखिए हमारे इंडियंस का जुगाड़, ये लोग जुगाड़ करना कहीं ख़त्म नहीं करेंगे, ड्रम काट कर कूलर बना रखा है। और ये देखिए ये श्याम द्वार आपको दिखाई देगा, इससे एक दो किलोमीटर के बाद जो है श्याम बाबा का मंदिर है। आप यहाँ पे इससे पहले ही पार्किंग में गाड़ी अपनी लगा सकते हैं और रिक्शा के थ्रू जा सकते हैं अगर आप पैदल नहीं जाना चाहते, क्योंकि आगे गलियां बहुत तंग है। अगर आप गाड़ी से जाएंगे तो खुद ही परेशान होंगे। और हम भी रिक्शा लेकर चल पड़े बाबा के मंदिर की तरफ। और इस द्वार पर इतनी ज़्यादा रौनक है, काफ़ी सारी दुकानें जहाँ पर आपको झंडे, फूल, पता नहीं क्या क्या बाबा श्याम का प्रसाद लेने को मिलेगा। और इस द्वार पर ढोल वाले भी खड़े थे, कुछ लोग नाच भी रहे थे, कोई नाचते हुए गा रहा है जा रहा है, कोई गाते हुए जा रहा है, कोई जयकारे लगाते हुए जा रहा है। सब लोग अपनी यात्रा का आनंद लेते लेते ही जा रहे थे। और हम भी निकल पड़े रिक्शा पर। अगर आप भी पैदल नहीं जा सकते तो आप रिक्शा पर जा सकते हैं। और ये देखिए खाटू श्याम बाबा के दरबार में हम पहुंच गए हैं। ट्रस्ट मी, जब हम गए थे तो दो लाइंस थी जिसमें से हम सबसे भीड़ वाली लाइन में थे, लेकिन बाबा श्याम की मर्ज़ी के आगे कुछ नहीं हो सकता। भले ही हम भीड़ वाली लाइन में थे, लेकिन आगे जाकर हमारे दर्शन इतने खुले हुए, सबसे पहली लाइन में हमें दर्शन मिले। और खाटू श्याम बाबा के दर्शन करने के बाद हम पहुंच गए श्याम कुंड नहाने। कहते हैं कि यहीं से बाबा श्याम की जो मूर्ति है प्रकट हुई थी और यहाँ नहाने से आपके शरीर के सभी रोग दूर हो जाते। तो यहाँ पे मैंने भी स्नान किया, हस्बैंड ने सिर्फ हाथ मुंह धो लिया। उसके बाद हम चल पड़े। और हाँ, खाटू श्याम जी के मंदिर से हमें शाल हमने आ, श्याम जल भी लिया था। श्याम जल की बहुत महिमा है। कहते हैं कि जो अमावस्या है उसके दिन Baba Khatu Shyam ji को चंदन के पानी से स्नान करवाया जाता है और उसी जल को श्याम जल कहते हैं। इस जल को आपको कहीं पे छिड़कना नहीं होता, माथे से लगाकर पीना होता है। और मंदिर से मैंने वो जल भी लिया, श्याम जल जिसे कहा जाता है। और फिर उसके बाद यहाँ पर हम नहाने आए। नहाने के बाद हम चल पड़े श्याम कुंड में और यहाँ पर आकर भी बहुत अच्छा लगा। श्याम कुंड से नहाने के बाद हम फिर से चल पड़े अपने घर की तरफ बस। और हमारा जो मंदिर के दर्शन है वो भी हो गए थे, शाम जल भी ले लिया, प्रसाद भी ले लिया और अब यहाँ से वापस चल पड़े अपने घर की तरफ। यात्रा पूरी हो गई थी। और रास्ते में ये देखिए राजस्थान के ये रेतीले पहाड़ कितने सुंदर लगते हैं। हम चल पड़े दोपहर को दर्शन करने के बाद राजस्थान से अपने घर की तरफ और रास्ते में रुके प्रिंस होटल। यहाँ पर शाम को हम पहुँचे थे और यहाँ पर काफ़ी सारे स्टोर्स भी हैं। यहाँ शॉपिंग करने के बाद हम पहुँच गए फाइनली अपने घर। कैसा।